भारत के सबसे चमतकारिक और रहस्यमई मंदिरों में से एक है भगवान तिरुपती बाला जी भगवान तिरुपती के दर्बार में खरीब और अमीर दोनों सच्चे शद्धाभाव के साथ अपना सिर जुकाते हैं ऐसा माना जाता है ये मंदिर सिर्फ भारत ही नहीं बलकि पूरे विश्व के अमीर मंदिरों में से एक है हर साल लाखों लोग तिरुमला की पहाडियों परिस्तित इस मंदिर में भगवान फैंकिटेश्वर का आशिरवाद लेने के लिए एकत्र होते हैं माननेता है कि भगवान बाला जी अपनी पत्नी पद्मावती के साथ तिरुमला में निवास करते हैं ऐसी माननेता है कि जो भग्त सचे मन से भगवान के सामने प्रार्थना करते हैं बाला जी उनकी सभी मुरादे पूरी करते हैं मनोकामना पूरी होने पर भक्त अपनी शद्धा के अनुसार यहां आकर तिरुपती मंदिर में अपने बाल दान करते हैं इस अलोकिक और चमतकारिक मंदिर में ऐसे ऐसे रहसे जुड़े हुए हैं जन्हें जानकर आप भी दंग रह जाएंगे तो आईए जानते हैं मंदिरों से जुड़े कुछ रहसे हैं कहा जाता है कि मंदिर भगवान वेंकटेश्वर स्वामी की मूर्ती पर लगे बाल असली है ये कभी उलशते नहीं हैं और हमेशा मुलाइम रहते हैं माननेता है कि ऐसा इसलीए है कि यहां भगवान खुद विराचते हैं मंदिर में एक और अजीब खटना होती है जिसे लेकर लोग कहते हैं कि सच में यहां भगवान रहते हैं मंदिर में बालाजी की मूर्ती पर अगर कान लगाया जाए तो उसके अंदर से आवाज आती है यह आवाज समंदर की लेरों की होती है एक बात और आश्चरे करती है वो ये कि मंदिर में बालाजी की मूर्ती हमेशा पानी से भीगी रहती है जैसे समंदर के पास एक शांती सी महसूस होती है वैसा एहसास मंदिर में होता है भगवान बालाजी की प्रतिमा पर खास तरह का पचाई कपूर लगाया जाता है वैज्यानिक मत है कि इसे किसी भी पत्थर पर लगाया जाता है तो वो कुछ समय बाद ही चटक जाता है लेकिन भगवान की प्रतिमा पर कोई असर नहीं होता मंदिर में मुख्य द्वार पर दर्वाजे के दाईयों और एक छड़ी है इस छड़ी के बारे में कहा जाता है कि बाल्यवस्ता में इस छड़ी से ही भगवान बालाजी की पिटाई की गई थी इसी कारण उनकी ठुड़ी पर चोट लग गई थी इस कारण वश्तब से आज तक उनकी ठुड़ी पर शुकरवार को चंदन का लेप लगाया जाता है ताकि उनका खाओ भर जाए भगवान बालाजी के मंदिर में एक दिया सदेव जलता रहता है इस दिये में नहीं कभी तेल डाला जाता है और नहीं कभी खी कोई नहीं जानता कि वर्षों से जल रहे इस दीपक को कब और किसने जलाया था जब आप भगवान बालाजी के गर्ब ग्रह में जाकर देखेंगे तो पाएंगे कि मूर्ती गर्ब ग्रह के मध्य में स्थित है वहीं जब गर्ब ग्रह से बाहर आकर देखेंगे तो लगेगा मूर्ती दाई और स्थित है भगवान बालाजी के मंदिर से 23 किलोमीटर दूर एक गाउँ है और यहां बाहरी वेक्तियों का प्रवेश वर्जित है यहां पर लोग बहुती नियम और संयम के साथ रहते हैं मानने ता है कि बालाजी को चड़ाने के लिए फल, फूल, दूद, दही और घी सब यहीं से आते हैं इस गाउं में महिलाएं सिले हुए कपड़े धारन नहीं करती वैसे तो भगवान बालाजी की प्रतीमा एक विशीश प्रकार के चिकने पत्थर से बनी है मगर यह पूरी तरह से जीवन्त लगती है यहां मंदिर के वातावरन को काफी धंडा रखा जाता है उसके बावजूद माननेता है कि बालाजी को गर्मी लगती है कि उनके शरीर पर पसीने की बूंती देखी जाती है और उनकी पीट भी नम रहती है तो दोस्तों ये थी तिरुपती बालाजी मंदिर के रहसे जिनको जानकर हर कोई हैरान रह जाता है लेकिन आपके मन में जरूर भगवान की प्रती आस्था जाग गई होगी भगवान की इस चमतकार को सभी तक पहुचाने के लिए सच्चे मन से वीजियो को आगे शेयर करें और कमेंच में जैश्री कृष्ण जरूर लिखे तो दोस्तों इसे उम्मीद के साथ वीडियो का अंत करते हैं और भगवान आपकी सारी इच्छाएं पूरी करें जैश्री कृष्ण ने